आकाशवाणी भोपाल से प्रस्तुत हैं प्रादेशिक समाचार। नमस्कार, समाचारों के साथ मैं रत्नेश सोनी। आज करगिल विजय दिवस है। इस मौके पर देश के नागरिक उन युद्धवीरों को नमन करते हुए श्रद्धांजलि अर्पित कर रहे हैं, जिन्होंने कठिन परिस्थितियों में वर्ष उन्नीस सौ निन्यानवे में करगिल की लड़ाई लड़ी और जीती। राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद ने शहीदों को नमन करते हुए कहा कि देश शहीदों और उनके परिवार के प्रति हमेशा कृतज्ञ रहेगा। उन्होंने एक ट्वीट में कहा कि करगिल विजय दिवस देश की सशस्त्र सेनाओं के निर्भीक संकल्प और असाधारण शौर्य का प्रतीक है। उपराष्ट्रपति एम वेंकैया नायडू ने कहा कि राष्ट्र भारतीय सशस्त्र सेनाओं के शौर्य और देशभक्ति तथा मातृभूमि की संप्रभुता की रक्षा में उनके बलिदान के प्रति सदैव आभारी रहेगा। प्रधानमंत्री NARENDRAMODI ने आज देशवासियों से मन की बात कार्यक्रम में चर्चा करते हुए करगिल युद्ध के वीर सैनिकों का स्मरण किया। उन्होंने कहा कि 21 वर्ष पहले आज ही के दिन करगिल युद्ध में सेना ने भारत की जीत का झंडा फहराया था। सूचना और प्रसारण मंत्री प्रकाश जावड़ेकर ने एक ट्वीट में कहा कि देश के बहादुर सैनिकों ने ऑपरेशन विजय के अंतर्गत अदम्य साहस और शौर्य का परिचय देते हुए पाकिस्तान के खिलाफ युद्ध में विजय प्राप्त की। मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने भी देश के अमर शहीदों का स्मरण करते हुए नमन किया। श्री चौहान ने एक ट्वीट में कहा कि करगिल विजय दिवस देश के जांबाज सपूतों के साहस, पराक्रम और बलिदान का प्रतिफल है। इस मौके पर मंदसौर ज़िले के गुर्जर बरड़िया गाँव के निवासी रिटायर्ड सैनिक दशरथ सिंह गुर्जर ने करगिल की लड़ाई के दिनों को याद किया।
तो कारगिल लड़ाई स्टार्ट हुई उस समय 99 की बात है ये। उस समय हम भी जम्मू कश्मीर में ही थे। कारगिल लड़ाई के अंदर हमारा जो काम था वो रॉकेट लॉन्चर का था और हमारी देश की सेना ने दुश्मन की इस तरीके से हालत खराब करी कि जो वहाँ रुका वो मर गया और जो भाग गया वो अपनी जान बचा के वापस भाग गया।
राजधानी भोपाल में लॉकडाउन का आज दूसरा दिन है। लॉकडाउन की निगरानी के लिए शहर में ढाई हज़ार से अधिक पुलिसकर्मी तैनात किए गए हैं। पुलिस जगह जगह बैरिकेड्स लगाकर यातायात को नियंत्रित कर रही है। बेवजह घर से निकलने वालों के खिलाफ कई स्थानों पर कार्यवाही भी की जा रही है। लॉकडाउन के चलते राजधानी की सड़कें सूनी हैं। केवल आवश्यक वस्तुएँ जैसे मेडिकल, पेट्रोल पंप और दूध की दुकानें खुली। आधिकारिक सूत्रों ने बताया कि लॉकडाउन के दौरान कोरोना संक्रमण को रोकने के लिए प्रतिदिन 2000 सैंपल लिए जाएँगे। शहर के जिन इलाकों में संक्रमण अधिक पाया गया है, वहाँ कड़ी निगरानी की जाएगी। मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने कोरोना के खिलाफ लड़ाई में सतत योगदान दे रहे कोरोना योद्धाओं के समर्पण और सेवा भाव की सराहना की है। कोरोना संक्रमण के बाद कल से राजधानी के चिरायु अस्पताल में इलाज करा रहे श्री चौहान ने ट्वीट के माध्यम से कहा कि कोरोना योद्धाओं का समर्पण अभिनंदनीय है। निस्वार्थ भाव से अपनी जान जोखिम में डालकर कोरोना संक्रमितों की सेवा करने वाले प्रदेश के सभी कोरोना योद्धाओं को मैं प्रणाम करता हूँ। कोरोना से डरने के बजाय पूरे आत्मविश्वास के साथ हमें इसका मुकाबला करना चाहिए। उन्होंने लिखा कि दो गज की दूरी रखना, हाथ धोते रहना और मास्क लगाना कोरोना से बचने के लिए बड़े अस्त्र हैं। मेरी सभी प्रदेशवासियों से अपील है कि अपने लिए और अपनों के लिए इन अस्त्रों का उपयोग ज़रूर करें।
प्रदेश में कोरोना संक्रमितों की संख्या सत्ताईस हज़ार से अधिक हो गई है, जबकि अठारह हज़ार चार सौ अट्ठासी लोग स्वस्थ होकर घर लौट चुके हैं। भोपाल में कोरोना संक्रमित मरीजों की संख्या पाँच हज़ार छह सौ से अधिक हो गई है। इंदौर ज़िले में पाँच सौ नए मरीज़ मिलने के बाद कोरोना संक्रमितों की संख्या छह हज़ार आठ सौ अट्ठावन हो गई है। हालाँकि इनमें से चार हज़ार छह सौ साठ मरीज़ स्वस्थ होकर घर लौट चुके हैं। ज़िले में अब तक कोरोना संक्रमण के कारण 304 लोगों की मौत हो चुकी है और विभिन्न अस्पतालों में एक हज़ार आठ सौ चौरानवे लोगों का उपचार चल रहा है। जबलपुर में कोरोना संक्रमितों की संख्या एक हज़ार चार हो गई है। इनमें से छह सौ उनहत्तर लोग स्वस्थ हो चुके हैं। ज़िले में संक्रमण से 25 लोगों की मौत हुई है। शिवपुरी ज़िले में अब तक दो सौ पैंसठ लोग कोरोना संक्रमित मिले हैं, जबकि 213 मरीज़ उपचार के बाद अपने घर चले गए हैं। माध्यमिक शिक्षा मंडल की बारहवीं कक्षा के वार्षिक परीक्षा परिणाम कल दोपहर तीन बजे स्कूल शिक्षा राज्य मंत्री इंदर सिंह परमार द्वारा घोषित किए जाएँगे। परीक्षा परिणाम को माध्यमिक शिक्षा मंडल की वेबसाइट के साथ ही मोबाइल ऐप पर भी देखा जा सकेगा। हमारी विशेष श्रृंखला अच्छी खबर के पचपनवें अंक में आज शाम बुलेटिन में सुनिए बुनाई के काम से जुड़कर मंदसौर ज़िले की महिलाएँ कैसे आत्मनिर्भर बन रही हैं। अच्छी खबर में आप हर रविवार रूबरू होते हैं प्रदेश के किसी भी इलाके की उस खबर से जो सकारात्मक है और समाज को दिशा देने में मददगार हो सकती है। अब कुछ समाचार संक्षेप में। उमरिया ज़िले में आज लॉकडाउन के कारण बाज़ार बंद है। जिला प्रशासन ने नागरिकों से घर में ही रहने का आग्रह किया है। बैतूल के अपर जिला एवं सत्र न्यायाधीश महेंद्र कुमार त्रिपाठी एवं उनके युवा पुत्र की मृत्यु हो गई। पुलिस सूत्रों के अनुसार मौत का कारण फ़ूड पॉइजनिंग बताया जा रहा है। टीकमगढ़ ज़िले में नगरपालिका में 27 वार्डों के आरक्षण की प्रक्रिया पूरी हो गई है। करगिल विजय दिवस के अवसर पर जबलपुर के एमबी एरिया में स्टेशन कमांडर राजेश नेगी एवं अन्य सैनिकों ने अमर शहीदों का पुण्य स्मरण किया। इस बुलेटिन में इतना ही। घर में रहिए, सुरक्षित रहिए और सुनते रहिए आकाशवाणी। नमस्कार।